नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान के 10 अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को। यह ऐसे प्रश्न हैं जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, इसलिए यह प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है और यह एक test के रूप में है जिसमें आपको हमें बताना है कि इन 10 प्रश्नों में से कितने का आंसर आपने सही दिया है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। पहला प्रश्न दिया है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा जो है वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? तो ऑप्शन दिए इसमें संवेदी प्रेरक चरण, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक चरण या फिर औपचारिक संक्रियात्मक चरण। तो दोस्तों जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई थी, संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो इसमें हमें ये बताना है कि बच्चा जो है वस्तु स्थायित्व को कब प्रदर्शित करता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि संवेदी प्रेरक चरण में बच्चा जो है वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए। शिक्षक की जो भूमिका कैसी होनी चाहिए सीखने की प्रक्रिया में? सुगमकर्ता की, अनुदेशनकर्ता की, प्रशिक्षक की या नियंत्रणकर्ता की। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि सुगमकर्ता की जो भूमिका होनी चाहिए शिक्षक की सीखने की प्रक्रिया में। तो इसका ऑप्शन ए जो हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? तो ऑप्शन दिए इसमें चढ़ना, फुदकना, दौड़ना और लिखना। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा लिखना। लिखना जो है सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है। तो ऑप्शन डी इसमें हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एक बालक की मानसिक आयु 12 वर्ष और शारीरिक आयु 10 वर्ष है, उसका बुद्धि लब्धांक ज्ञात कीजिए। यानी कि उसकी मानसिक आयु तो 12 वर्ष है, लेकिन जो शारीरिक आयु है वो 10 वर्ष है, तो उसका बुद्धि लब्धांक क्या होगा? तो बुद्धि लब्ध निकालने के लिए एक सूत्र होता है, बुद्धि लब्ध बराबर होता है एम ए बटा में सी ए, यानी कि मेंटल एज बटा क्रोनिकल एज गुणा में 100। तो इसी से हम निकाल लेते हैं कि कितनी होगी। देखो एम ए, एम ए कितनी है, मानसिक आयु 12 वर्ष, तो 12 लिखेंगे ऊपर और नीचे कितनी है 10 वर्ष, ये क्रोनिकल एज 10 वर्ष, 10 और गुणा में कर देंगे 100, 100 कर देंगे, 10 से काटेंगे 10 बार चला जाएगा यहाँ पे, और 10 का 12 में गुणा कर देंगे तो हो जाएगा 120, 120 जो हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 120। तो इस तरह से हम बुद्धि लब्धांक निकाल लेते हैं। और बुद्धि लब्धांक निकालने का सूत्र है बुद्धि लब्धांक बराबर एम ए बटे सी ए। अगला प्रश्न देखते हैं, एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है। तो शिक्षक जो है शिक्षार्थियों में यानी कि विद्यार्थियों में किस प्रकार से सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है? अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर, आदर्श रूप से बर्ताव कर, या फिर महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, या उन्हें अच्छी कहानियाँ सुनाकर। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी कि शिक्षक जो है शिक्षार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है आदर्श रूप से बर्ताव करके। अगला प्रश्न है, शिक्षार्थियों के बीच अधिगम शैली में अंतर का कारण हो सकता है। यानी कि शिक्षार्थियों के बीच अधिगम शैली में जो अंतर होता है वो किसके कारण होता है? शिक्षार्थी की सामाजिक प्रक्रिया, शिक्षार्थी द्वारा अपनाई गई विचारणा नीति, या परिवार की आर्थिक स्थिति, या बालक का लालन पालन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी कि शिक्षार्थी द्वारा अपनाई गई विचारणा नीति जो है उसकी अधिगम शैली में अंतर का कारण हो सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कक्षा एक में बच्चों में भाषा कौशल का विकास किस क्रम में होना चाहिए? तो कक्षा एक में जो बच्चों में भाषा कौशल का विकास किस क्रम में होना चाहिए? देखिए पहले दिया सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। इसी तरह बी में दिया लिखना, बोलना, सुनना और पढ़ना। सी में दिया है सुनना, लिखना, बोलना और पढ़ना, या फिर लिखना, बोलना, पढ़ना, सुनना। तो देखिए पहले लिखना तो बच्चा सीखेगा नहीं, ये कट जाएगा। फिर सुनना तो सीखता है, फिर लिखना नहीं सीखेगा। बोलना मतलब लिखना पहले सीखेगा, बोलना बाद में, तो ये भी नहीं हो सकता। लिखना पहले सीख नहीं सकता है। अब सुनेगा, हाँ ठीक है, सुनता है पहले, फिर बोलता है, फिर पढ़ना सीखता है, फिर लिखना सीखता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ए हो जाएगा, यानी कि पहले सुनना, ए सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, इस क्रम में जो है छोटे बच्चे का भाषा का विकास होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, महान व्यक्तित्व परिणाम है। तो महान व्यक्तित्व जो किसका परिणाम है? केवल आनुवंशिकता का, पालन पोषण और शिक्षा का, आनुवंशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का, या फिर केवल वातावरण का। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। सी महान व्यक्तित्व जो परिणाम है आनुवंशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का है। अब केवल केवल दोनों में तो केवल नहीं हो सकता, इसलिए दोनों कट जाएंगे और लालन पालन शिक्षा हो नहीं सकता। आनुवंशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है व्यक्तित्व। अगला प्रश्न देखते हैं, कक्षा एक और दो स्तर के बच्चे कैसे सीखते हैं? तो इसमें ऑप्शन दिए अमूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं, यानी कि उन्हें कल्पना में कोई चीज़ बताई जाए उसके ज़रिए जल्दी सीखते हैं, या फिर मूर्त, या फिर उन्हें प्रत्यक्ष रूप से कोई चीज़ दिखाकर सिखाया जाए तो जल्दी सीखते हैं, या पढ़कर सीखते हैं, या लिखकर सीखते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी कि जो मूर्त अनुभव है बच्चों को दिखा करके हम उन्हें बहुत अच्छे से और जल्दी सिखा सकते हैं।
अगला प्रश्न है, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां डैश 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 की ओर संकेत करती हैं। किसकी ओर संकेत करती हैं? ऑप्शन दिए इसमें, वे कैसे सीखते हैं, शिक्षार्थियों का सामाजिक आर्थिक स्तर, यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता या फिर सीखने की अनुपस्थिति। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, वे कैसे सीखते हैं, इस ओर संकेत करती हैं विद्यार्थियों की त्रुटियां। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमने 10 प्रश्नों को बहुत ही अच्छे से सीखा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं।